Frontal Automatic Washing Machine के सेग्मेंट में जब कभी भी टॉप टू ब्रैंड की बात होती है तो iBure LG का नाम ज़रूर आता है एसे में दोस्तों अगर आप आपने पास से छे लोगों की फैमिली के लिए एक बैस्ट 8kg की Frontal Automatic Washing Machine पर्टिस करना चाहते हैं और Confuse हैं iBure LG की 8kg Washing Machine के बीच में तो आज का ये वीडियो दोस्तों आपकी सारी Confusion दूर करेगा तो कि आज की स्टूडियो में आपको iBure LG की 8kg 5 Star Frontal Automatic Washing Machine के बीच में डिटेल के में प्रेजन करके बताऊंगा जिसमें मैं आपको इन दोनों की Washing Machine के Common Features, Different Features और Pros and Cons के बारे में बताएंगे जिससे कि दोस्तों आपको काफी ज्यादा मदद मिलेगी अपने लिए एक Best Buying Edition लेने में जब कभी भी हम पहनी पार हमारे लिए कोई भी Washing Machine पर्टिस करने के लिए प्लान करता है तो बहुत सारे सवाल हमारे दिमाग में आता है जिससे कि हमको अमारी Family Member के साब से कितने किलो की Washing Machine पर्टिस करना चाहिए 6kg, 7kg या फिर 8kg Washing Machine को उन से पर्टिस करें Semi-Automatic Top Loot या फिर Front Loot एक Washing Machine के अंदर कौन-कौन से एसे जरूरी Important Features होना चाहिए जिससे कि दोस्तों हमें Machine से बहुत ही अच्छी Washing Quality मिले Washing Machine में हमें डिटर्जन कून सा यूज़ करना चाहिए और Machine में कपड़े लूट करने से पहले हमें किन-किन बातों के बारे में पता होना चाहिए जो दोस्तों इस टॉपिक के उपर मैंने आपके लिए डिटल में वीडियो अल्रेडी बना हुआ है जो कि Complete Washing Machine Buying Guide वीडियो है Washing Machine पर्टिस करने से पहले दोस्तों आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए जिससे कि आपके सारे डाउट्स के लिए और आप अपने लिए एक बास्त Washing Machine पर्टिस करता है दोस्तों इस वीडियो के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी Front or Automatic Washing Machine में Front में आपको एक डूर मिलता है इसी डूर को ओपन करके मशीन में आपको कपड़े लोट करना होता है उसके बाद डिटर्जन ट्रे में आपको डिटर्जन डालना होता है फिर wash cycle slate करनी होती है और उसके बाद आपको प्ले बटन दैने की start बटन को प्रेस करना होता है मशीन कपड़ों के वीड की recording दोस्तों उन्हें वेटर लेवल को manage करती है फिर आपको कपड़ों को wash करती है फिर उन्हें खंगालती है और उसके बाद उन्हें ड्राइव भी करती है वहीं दोस्तों फ्रंट रोटोमेटिक वाशिंग मशिन के प्राउज और कॉंस की बात करें तो प्राउज देने के फायदे आपको यह देखने को मिलेंगे कि वहीं फ्रंट रोटोमेटिक वाशिंग मशिनों दोस्तों आपको वाशिंग कोलेटी भी काफी कमाल की मिलती है और इसके कौन सेने की कमी के गरम बात करें दोस्तों कमी ये केवली हैं कि आपको टॉपल अटोमेटिक वाशिंग मशीन और सेमी अटोमेटिक वाशिंग मशीन के मुगाबले फ्रन्ट लोड मशीन प्राइज में थोड़ी सी महंगी देखने को मिलेगी दोस्तों अब हम बिना समय कमाएं LG और IP की 8kg 5 star frontal automatic washing machine के बीच में detail comparison को शुरू करता है सबसे पेले दोस्तों इन दोनों की washing machine में आपको क्या-क्या common features और technologies देखने को मिलेगी उसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों spin speed की बात करें तो दोनों की washing machine में आपको 1400 RPM की spin speed मिलेगी और एक washing machine में दोस्तों जितनी ज्यादा spin speed होती है वो machine आपकी कपडों को उतनी ही ज्यादा जल्दी फास्टर ड्राइ करती है यानि कि आपके कपड़ों को wash करने के बाद जल्दी से सुखाती है वही दोस्तों इन दोनों की washing machine में आपको जो drum मिलेगा वो stainless steel का बना हुआ मिलेगा इसका patent name आपको अलग-अलग नाम से देखने को मल जाता है लेकिन इन drum दोस्तों stainless steel का बना हुआ है और आपको काफी अच्छी washing quality प्रोवेट करने में काफी मदद करता है वही दोस्तों इन दोनों ही washing machine में आपको inbuilt heater मिल जाता है यानि कि आप गर्म पानी में कपड़े wash कर सकता है साथे आपको steam wash का feature भी मिलता है दोनों ही machine में आपको auto restart का feature मिलेगा और ये feature कुछ इस तरीके से काम करता है कि suppose अगर आपने machine में कपड़े load कर दी है और wash करना शुरू कर दी है और आचानक बीच में electricity येने की light चली गई दोस्तों जब कभी भी electricity ये light दोबारा आएगी तो machine आपके कपड़े वापस वही से wash करना शुरू करेगी ज़रूत इसलिए होती है क्योंकि machine में जब कभी भी हम लगातार कपड़े wash करते रहते हैं तो जो भी कपड़ों के रूबे होता है और जो mail होता है वो filter के उपर जाकर जमा हो जाता है इसलिए करने कि आपको ज़रूत इसलिए कि दोस्तों जब कभी हम लगातार machine में कपड़े wash करते रहते हैं तो जो भी कपड़ों का mail होता है या जो भी गंदगी होती है वो tub में जाकर freeze हो जाती है as a layer के रूप में तो उससे time to time clean करना काफी ज़रूरी है इसके लिए दोस्तों market में descaling powder भी आता है LG और IB में इनके कुद के descaling powder है उनकी best buying link में आपको discussion box में दो दूँगा उन descaling powder के मदल से दोस्तों आप washing machine के tub को proper तरीके से clean कर सकते हैं दोनों की machine में दोस्तों आपको child lock का feature भी मिल जाता है common features के बाद अब अम इन दोनों की washing machine के different features और आपको 10 washing program मिलेंगे जबकि IB की washing machine में आपको 14 washing program मिलेंगे कुछ और other special features की बाद करें दोस्तों LG की washing machine में आपको inverter डिरेक्ट रएं motor मिलती है और यही मोटर दोस्तों काफी कम noise करती है और अच्छी खासी आपको power saving provide करती है दोस्तों inverter motor तो काफी सारे brand में आपको देखने को मलती है लेकिन दोस्तों इस मोटर के mechanism के बात करूँ तो इस मोटर के अंदर आपको belt अलगा हुआ नहीं मिलेगा यह आपको direct drive technology की motor मिलती है जो कि एक latest technology है इसी कारण से दोस्तों LG की जो washing machines होती है वो काफी कम noise करती है वही दोस्तों इस washing machine के अंदर आपको six motion DB technology का feature मिलेगा और यह feature दोस्तों काफी कमाल का है क्योंकि machine में दोस्तों छे अलग-अलग pattern से आपकी कपड़े wash होता है जिससे कि दोस्तों आपको एक अच्छी कमाल की washing quality का experience होता है इस washing machine में दोस्तों आपको smart diagnosis का feature भी मिलेगा suppose दोस्तों अगर आपकी washing machine में किसी भी प्रकार की कोई भी problem है तो आप LG की thank you app या फिर LG के customer के एर पर call करके अपनी problem को वहां से travel shooting करा सकते हैं वहां से problem का जो भी exit error है वो पता कर सकते हैं वहीं दोस्तों IB की washing machine के other features and technologies की बात करें तो इस machine में दोस्तों आपको equal energy का feature मिलता है और ये feature कुछ इस तरीकिस से काम करता है कि दोस्तों machine के अंदर एक inbuilt water softener device लगा हुआ है और दोस्तों ये जो device है वो hard water को soft water में change करता है जिससे कि आपको एक अच्छी washing quality का experience होता है अगर आपके हाँ hard water आता है तो दोस्तों इस मामले में ये machine आपके यहाँ एक अच्छा performance प्रोवाइड करेंगी वाई इस machine में आपको 3D wash का feature मिलेगा जिसमें water supply machine के अंदर तीन अलग अलग direction से होती है और आपको एक अच्छी washing quality मिलते है इस machine में दोस्तों नाजुक कपड़ों को wash करने के लिए आपको cradle wash का feature मिल जाता है यहने कि अगर आप यहाँ party wear के कपड़ा है तो आप इस प्रोग्राम में जो है वो एक अच्छी तरीके से wash कर सकता है साथ ही दोस्तों आपको steam refresh का feature भी मिलेगा सपोज दोस्तों अगर आपको यहाँ कुछ एसे कपड़े हैं जो कि अलमारी के अंदर रखे हुए है और आप चाहते हैं कि दोस्तों ने रिफ्रेश रने के वापस से एक अच्छी दुराई के साथ रिफ्रेश किया जाए तो आपको एक अच्छी washing quality इस machine से मिलेगी अब बात करेंगे दोस्तों इन दोनों की washing machine की warranty के बारे में दोस्तों LG के machine में आपको 2 साल की overall product पर warranty मिलती है और 10 साल की motor जबकि आपको IB की washing machine में 4 साल की overall product पर warranty मिलेगी 10 साल की motor पर वो भी spare parts support की साथ में यानि कि 10 साल की spare parts support पर भी आपको warranty मिल जाती है अब ये spare parts support की warranty क्या है सपोस्तों अगर आप IB के इस washing machine के model को अपने लिए purchase कर लेता है और future में company ने दोस्तों अगर इस model को discontinue भी कर दिया तो भी दोस्तों कंपनी आपको 10 साल तक spare parts support पर warranty provide कर दी रहेगी अब हम बात करते हैं price की दोस्तों LG के इस machine को फिलार आप purchase कर सकते हैं 33,990 रुपे में जबकि आप IB की इस machine को फिलार अपने लिए purchase कर सकते हैं 33,590 रुपे में दोनों ही washing machine की best buying लिंग दोस्तों में आपको description box में available करा दी है और दोस्तों जो प्राइज होती हैं वो हमेशा offer and sale period के साब से change होती रहती हैं इसलिए आप best binding को ज़रू चेक करें अब हम बात करेंगे इन दोनों की washing machine के pros and cons के बारे में सबसे बिले हम LG की frontal automatic washing machine के बारे में बात करता हैं तो दोस्तों इस machine में cons इने की कमी आपको यह देखने को मिलेगी कि आपको inbuilt water softener device इस machine में लगा हुआ नहीं देखने को मिलेगा अगर आप क्या hard water आता है तो दोस्तों आपको request करूँगा कि market से अलग से water softener device आप purchase कर लें जो कि आपको 1000 उपर तक की price में देखने को मिल दाएगा और best water softener device की link में आपको description box में भी देदूँगा आप अपनी requirement के साब से उन water softener device तो इसको check कर सकता है वहीं दोस्तों आपको जो drum size मिलती ह NG की washing machine में वो compared to other brand के मुकाबले थोड़ी सी छोटी देखने को मलती है वेसे दोस्तों इनके पुराने models थे उनमें काफी छोटी drum size आपको देखने को मलती थी लेकिन new models को थोड़ा सा और upgrade किया गया है जिसमें drum size को थोड़ा सा increase जरूर किया गया है लेकिन फिर भी compared to other brand के म गाबले अभी भी आपको जो भी drum size मिलती है वो थोड़ी सी छोटी ही यहाँ पर देखने को मलती है वही प्रॉज देने की फायद हो कि अगर में बात करूँ तो दोस्तों LG की washing machine में आपको inverter direct drive motor मिलती है machine की built quality है वो आपको काफी solid और strong यहाँ पर देखने को मिल जाती है और 5B के इस model में आपको inverter motor नहीं मिलती इस करण से दोस्तों यह washing machine compared to other brand की washing machine के वो गाबले जब कभी भी आप कपड़े wash करते हैं खास करके दोस्तों जब कभी भी कपड़े spin हो रहा होता है यहने की dry हो रहा होता है उस दोरान दोस्तों machine काफी ज़्यादा noise करती है वहीं दोस्त वो आपको काफी solid और strong IB की washing machine में देखने को मिलती है अब बात करता है दोस्तों दोनों की brand की after sales services की metro cities में दोस्तों दोनों की brand की जो after sales services है वो काफी बड़ी आपको मिलती है टेक्शन का response आपको timely मिल जाता है लेकिन अगर मैं pan India के बात करूँ तो LG की जो after sales services है वो आपको थोड़ी सी बैतर देखने को मिलती है compare to IB की washing machine के मुकाबले दोस्तों बहुती महनत और सच करके आपके यलिक वीडियो बनाता है ताकि आपको मदद हो अपने लिए एक best product को choose करने में इससे में दोस्तों अगर आप कोई भी product online purchase करना चाहता है तो हमारे दोरा देगे affiliate link से ही purchase करें क्योंकि आपको महाँ पर bank के credit card और debit card के ओपर offers देखने को मल जाएंगे और अगर आप हमारी affiliate link से अगर purchase करता है तो दोस्तों आपके product की price तो वही रहेगी लेकिन आप indirectly हमारे channel की काफी financially help पर देंगे अगर आप हमें support करना चाहता है तो हमारे दोरा देगे affiliate link से ही purchase क features, pros and cons के बारे में आपको retail में बताया है उमेद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के मात्यम से अब आप अपने लिए एक best 8kg की frontal automatic washing machine ज़रूर पर्चेस कर पाएंगे लेकिन दोस्तों अगर आपकी requirement जो है वो एक 8kg frontal automatic washing machine की नहीं है और आप अपने लिए 6kg, 6.5kg, 7kg, 9kg, 10kg की frontal automatic washing machine purchase करना चाहता है तो दोस्तों दोनों की brand में अलग-अलग model के option available है और उन सभी की best buying link में आपको description box में available करा दूँगा आप अपनी requirement के साब से उन models को भी check out कर सकता है उम्मेद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा अगर आपको ये व वीडियो भी आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल जाएंगे आप उन demo वीडियो को देखकर और अपना knowledge बढ़ा सकता है जिससे कि आपको एक और अच्छा better experience हो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही मिलता है बहुत जल्दी एक new वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वन दे मातराओ